स्टार्ट करते हैं चिकन सूप बनाना इसके लिए मैं यहां ले रही हूँ 1.500 ग्राम विद बोन चिकन सूप नहीं बनता है तो हमें यहां पर विद बोन चिकन ले ला है यहांने 1.500 ग्राम लिया है इसमें मैं चार कप पानी आइट करूँगी कॉस्थे और स्विधु कर दो अध्ति आहिए कहुँद्यू आईए कि ट्टिव में आर्योज उइने की कि जब तक सॉल्ट की अच्छे से पूरू और रटी जाता पीछ आएगा तो थोड़ा सा मज़ा कम आएगा उसके बाद में यहां छोड़ा सा नियन ले रही हूं जिसको मैंने टुपीस में कर दिया है एक टेश कंता चाड़ से पांच खली रसन यहां मैं दो छोड़ी तुकड़े अधरक के लेगी हूं जाएज में यहां एक स्टार्डी स्टार ले यानि की चप्रेट फूर दिवाद में यहां डालो की आट से दस काली मिट्ची एक छोटा सा तुकड़ा वाट इस दिस चोटा से तुकड़ा जावित्री दो लॉंग एक छोटी लाएंची और एक छोटा सा दालचीनी का तुकड़ा एक इसमें अच्छा सा वाइल आने दे उसके बाद हम इसको स्लो फ्लेम में पकाएंगे लाइस ये जो चिकन में बॉयल आया है इसके बाद इसमें ये जो वाइट वाइट उपर आ गएंगे इसको हम पूरा निकाल लेंगे अच्छे से यह हमें बिल्कुल पी स्कुर्प में मिक्स नहीं करना है यह जो फैन की तरह दिख रहा है इसे हमें पूरी तरीके से बाहर निकाल लेना है दीखिए मैंने पूरा अच्छे से हटा लिया है इसको हम फेख देगे और चिकिन को दू से चार मुनिट इसी तरह से हमें हाई फ्लेम में तेज बॉयल के साथ बगाना है दो से चार मुनिट हो चुके हैं अब हमें आज को बिल्कुल स्लो कर देना है इतम स्लो आज में हमें चिकिन सूप को कि अध्ली स्वित से पैजिस मिनिट तक देरे दीरे पकाना है क्योंकि जो जूसिस होते हैं बोन में और इसके जो पोटी के अंदर और हटी के अंदर वो हमें रिलीज करना है पाली के अंदर तब ये सूप अच्छे से बन के तयार होगा इसके लिए हमें टाइम लगेगा और बलते हैं तीस से 35 मेंट के बाद तीस से 35 मेंट हो चुके हैं चलिए हम चिकिन सूप को चैक करते हैं यह बनकर बिल्कुल तयार है और इसके पीसीज भी अच्छे से कर चुके है चलिए इसके जो पीस है वो हम निकाल कर बाहर रख लेते हैं और इन पीसीज में से सारा जो गोश है वो हम हाथों से बाहर निकाल लेगी और हट्डी को अलब कर देगे सुप बहुत अच्छे से पक चुका है अब मैं इसमें यह एक चमच मैंने कॉन कार बोलके रखा है मैं इसमें आइड करते हूं यह ऑप्षन है गाइस कोई जरूर नहीं है कि आप इसमें यह डालें बस यह इसकी थिकनेस को थोड़ा बढ़ा देगा टेस्ट में इससे कोई फर्क भी पड़ेगा और एक बॉयल देगे इसको हम बन कर देगे इस बॉयल आ चुगा है देखिए थोड़ी सी थिकनेस भी बढ़ गई है सूप में इसको छान ले देगे फ्रेंट्स मैंने सारे बोन से चिकिन को निकाल लिया है और सूप भी मैंने छान लिया है अब मैं इसमें इसको सारा मिक्स कर दूँए इस तरह से और हम इसमें थोड़ी सी काली मिर्च डालेंगे गईज मैं इसमें एक चुटके काली मिर्च डाल रही हूं आप अपने हिसाब से जितना आप तीखा चाहें उससाब से डाल सकते हैं गर्मगरंग चिकन सूप बनकर बिल्कुल तयार है बहुत टेस्टी और फ्लेवर्ड मनाएं अगर आपको मेरे आज की अरेश की पसंद आए तो प्लीज सब्सक्राइब माइ चैनल पर नए है तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना पूले थैंक्स वर वाचिंग माइ वीडि